अमेरिकी वायुसेना के एक शीर्ष अधिकारी ने चीन के जे बीस लड़ाकू विमान की हवा निकाल दी है। अधिकारी ने कहा कि चीन ने जे बीस लड़ाकू विमान को बड़ा चढ़ाकर पेश किया है। उसका अमेरिका के एफ बाईस और एफ पैंतीस स्टील्थ लड़ाकू विमानों से कोई मुकाबला नहीं है। उन्होंने कहा कि एफ बाईस और एफ पैंतीस की क्षमताओं की तुलना में चीनी जे बीस एक प्रभावशाली लड़ाकू विमान नहीं है। चीन प्रचार करता रहता है कि जे बीस लड़ाकू विमान का कोई मुकाबला नहीं है। चीन ने यहां तक कहा है कि जे बीस स्टील्थ क्षमताओं से लैस है, जिसे कोई रडार डिटेक्ट नहीं कर सकता है। हालांकि चीन के इस दावे को पश्चिमी देशों के कई सैन्य विशेषज्ञ खारिज कर चुके हैं। अमेरिकी वायुसेना के पैसिफिक एयरफोर्स के प्रमुख जनरल केनेथ एस विल्सबेक ने 2023 air and space forces association की वार्षिक संगोष्ठी के दौरान चीन के जे बीस स्टील्थ फाइटर जेट पर ताज़ा जानकारी प्रदान की। जे बीस चीन का एकमात्र परिचालन पांचवीं पीढ़ी का लड़ाकू विमान है। इससे चीनी वायुसेना की ताकत और ज़्यादा बढ़ने का अंदेशा है। जनरल विल्सबेक ने ये भी कहा कि उनके आंकलन में जे बीस को वर्तमान में अमेरिका के एफ बाईस रैप्टर और एफ पैंतीस लाइटनिंग की क्षमताओं की तुलना में एक प्रमुख विमान नहीं माना जा सकता है। उन्होंने आगे इस बात पर जोर दिया कि चीन ने कुछ अच्छी नकल की है। जे बीस में शामिल तकनीक का एक बड़ा हिस्सा अमेरिका से चुराया गया है। अमेरिकी वायुसेना के अधिकारी ने ये भी बताया कि अमेरिकी विमानों की क्षमताएं जब सहयोगियों और साझेदारों के साथ जोड़ी जाती हैं, तो वे जे बीस विमान से पैदा होने वाली किसी भी संभावित चुनौती से प्रभावी ढंग से निपटने के लिए अच्छी तरह से सुसज्जित होती हैं। विल्सबेक के आंकलन के अनुसार सहयोगी देशों का बहुराष्ट्रीय गठबंधन किसी भी चीनी विमान के लिए चुनौती पेश कर सकता है। ऐसे में चीनी जे बीस विमानों के लिए उनका मुकाबला करना बेहद चुनौतीपूर्ण हो जाएगा। 2023 में अमेरिकी वायुसेना के इस वरिष्ठ जनरल का बयान 2022 में दूसरे अमेरिकी अधिकारियों के दावों की पुष्टि करता है। उन्होंने भी कहा था कि जे बीस देखने में तो ठीक लगता है, लेकिन इसमें ऐसी कोई बात नहीं है जिससे ये अपने दुश्मनों की नींद उड़ा सके।